जै श्रीकल की ओम नमो भगवते वासू देवा है आज दुनिया में लोग तलाश रहे हैं कल की अवतार को आज भी लोग अस्मंजस की इस्थिती में हैं कि कल की अवतार का प्राकट्टे हुआ है या होने वाला है आज भी लोग इस बात के लिए सोच में पढ़ने पर मजबूर हो गए है कि क्या वास्तों में श्री हरी ने कल की के रूप में धरा पर जन्म लिया है जितनी मुख उतनी बाते हैं और हर एक के पास अपनी सोच और अपने सोच के एकोडिंग कल की अवतार का डिफिनेशन लेकिन क्या फर्क पढ़ता है इससे श्री हरी को जब उन्होंने जन्म लेही लिया है कल की के रूप में और उनके युग परिवर्तान का मिशन उनके अपने यूनिक पैटर्न के एकोडिंग आगे की ओर बढ़ता जा रहा है एक तरफ उनकी विनाश लीला तो दुसरी तरफ उन्हें निप्टाना है वो कारिय जिसके बिना सत्युक की इस्थापना हो ही नहीं सकती यानि सत्युक की इस्थापना करने के साथ ही उनमें प्रवेश दिलाना है उन 64 करोड आत्माव को जिन्हें देवी देवतात तुल्य यानि नर नारायन के तरह बनाना है और ये कोई आसान कारिय नहीं है क्योंकि वो 64 करोड आत्माव कल्यूग से ही चुनी जाने वाली हैं और कल्यूग वो अंधेरे का यूग वो गंदगी का यूग जहां पर रहकर हर आत्मा पर कोई न कोई दाग किसी न किसी हाल में लग ही जाता है चाहे वो कितना भी अपने आपको पवित्र रखने की या ज्यानी बनने की कोशिश क्यों न करें क्योंकि जिस एट्मोस्फियर में आज के समय में इंसान अपना जीवन यापन कर रहा है उसमें अपने आपको 100% प्योर रख पाना आसान नहीं है या यू कहिए नामुम्किन है तो ऐसे समय से 64 करोर लोगों को चुनना उन्हें पॉलिश करना उन्हें तयार करना ताकि वो सत्यूगी आत्माएं बन सके कल की अवतार के लिए भी एक बहुत बड़ी चुनौती है और ऐसे चैलेंज को एकसेप्ट यदि कल की अवतार ना करें तो भला और कौन कर सकता है उनके बिना क्योंकि उनके ही कंधों पर जब सत्यूग को लाने के जिम्मेदारी है तब उनके कंधों पर 64 करोर लोगों को पॉलिश करके तयार करके सत्यूगी आत्माएं बनाने के लिए भी ये जिम्मेदारी उनके ही कंधों पर है जिने वो बखु भी निभा रहे हैं तो एक तरफ उ पाकि जो आत्माएं हैं उनका खात्मा उनका यहां से उनको विदा करना किस प्रकार से किस विनाश लीला के तहत होगा एक तरफ तो उनका ये कार्य चल रहा है लेकिन दूसरी तरफ 64 करोड आत्माओं को बचाना भी है कल यूग में नैच्रिल डिजास्टर आते रहेंगे प्राक्रितिक आपदाएं समय समय पर आकर तबाही मचाएंगी आतंक मचाएंगी कोहराम मचा देंगी और लोग त्राहीमं त्राहीमं करेंगे उन सब से निकाल कर जब कहीं अगनी प्राशिय बिजली का गिरना कहीं बिमारियों का प्रकोप इन सब में उन 64 करोड आत्माओं को कैसे बचाना है और उन्हीं में से कुछ आत्माएं ऐसी भी होंगी जो जाएंगी यहां से और पलट कर फिर से इसी यूग में वापस आएंगी क्योंकि ये कर्मों का खेले और क जर्म लेके नीचे भी आना है तो उन 64 करोड आत्माओं को फिर से एक बार रिस्टार्ट करने के लिए उनकी जर्नी सत्यूग में कल की अवतार कर रहे हैं अपने तरफ से ऐसी मेहनत ऐसी कोशिश जिसमें की उन्हें सफल होना है क्योंकि उनको अनकंडिशनल विक्टरी उन उन्हें भी काफी मेहनत करनी पढ़ रही है किस प्रकार उन 64 करोड लोगों को सबसे पहले मेंटली स्ट्रॉंग उसके बाद फिजिकली स्ट्रॉंग यानी योगा और मेडिटेशन के द्वारा नहीं बलकि अंदर से उनकी सोल पावर उनको पता चले कि वास्तों में उनके लाइफ का परपस किया है इससे उन्हें अवगत कराना दुनिया भर की भागदौर में से पांच मिनट मेडिटेशन करने से इंसान के अंदर की अंतरात्मा की आंखें नहीं खुल जाती हैं इसके लिए समय समय पर कल की अवतार के द्वारा ली जाएगी परिक्षा जिसमें ठोक बजा कर उन आत्माओं को तयार किया जाएगा लोहे की तरह वज्ज की तरह मजबूत बनाया जाएगा ताकि सत्यूग में वो किसी और पर डिपेंडेंट ना रहें अपनी जर्नी सत्यूग की खुद के बलबुते पर आगे ले जा सकें किसी से मदद मांगने के लिए जरूरत ना पड़े आत्म निर्भर बने और खुद उनके अंदर उतनी पावर रहे कि उनके फ्यूचर को देखने के लिए किसी एस्ट्रोजर के पास या किसी पंडित के पास उन्हें जाने के जरूरत नहीं बलकि उनकी सोल पावर उनकी सोल स्ट्रेंथ उनकी मेंटल स्ट एवं उनकी फिसिकल स्ट्रेंथ इतनी हो कि वो खुद अपने आप से जुड़कर हर चीज आखे बंद की और सब कुछ उनके आखों के सामने अपने आप ही आ जाए और वो आत्माई इतनी पावर्फुल हो कि भगवान से जुड़ने के लिए उन्हें तपस्या उन्हें भजन उन्हें किर्तन उन्हें मेडिटेशन के जरूरत ना पड़े और बहुत जल्द वो भगवान के साथ जुड़ जाए क्योंकि सत्यूग में जब ये 64 करोर आत्माई जाएंगी उस समय भी भगवान का स्थित्व रहेगा तो भगवान से कॉंटक्ट करने के लिए आज के समय म जहां लोग बहुत समय निकालते हैं रिशी मुनी चले जाते हैं जाकर वो ग्यान गंज में तपस्या करते हैं हिमाले परवत पर पहुचते हैं सत्यूगी आत्माओं को इन सब बातों के लिए इंतजार करने की आवश्यक्ता नहीं बस आखे बंद की पांच मिनट शांती प पावर हैं यह जो मेंटल स्ठेंथ फिजिकल स्ठेंथ हैं सोल की स्टेंथ हैं इनर पावर बड़ी आऊसानी से अचीव नहीं होता हैं और इसे कैसे अचीव करना हैं कल के वुथार समय समय पर संदेश देते रहेंगे इन 44 करोर आत्माओं को जिन्हें पता नहीं कि वास्त लो में उनकी जर्णी किस यूग के बाद सट यूग में जाने की है यह तो सिर्फ-वर्ष कल के अथार को पता है कि कौन सी है वो 64 करोड आत्मा हैं जो सत्यूग में इस्सेधारी करेंगी सत्यूग के मेंबर्स बनेंगी सत्यूगी-संबड Champions लेंगी सोच उनकी नकारात्मक बन गई है उन सब को क्लीन करके उत इंसानों को आत्माओं को पूरा क्लिंसिंग प्रोसेस के तहट क्लीन करके तब उन्हें ले जाना है सत्युक की और जिसका प्रोसेस कर रहे हैं कल की अवतार अपने एकोर्डिंग अपने पैटर्ण के द्वारा और उनकी जो नपी ब्रूबत नेटी उनकी जो यूब परिवर्तन की निती वह सिर्फ वही जानते हैं वही समझ पाते हैं कि किस प्रकार से उन्हें तियार करना जिस प्रकार की एक कुम्हार जब चाक सेट होगा उसी प्रकार कल की ऑतार भी आज की डेट में बन गए हैं वो कुमार जो 64 करोर आत्माओं को जो की वास्तों में कच्ची मिट्टी हैं गिली मिट्टी हैं जिनमें आग लग गई है यह एसी मिट्टी जो की सूखने के पस्चाद भी जिनकों की नहीं ढाला जा सक रहा है एक शेप में बर्तन की उन में समय समय पर प्रक्रिटिक अपदाओं के चलते वो फिर से टूट जा रहे हैं बर्तन उन बर्तनों को सही शेप देने का जो कारे हैं वो अब कर रहे हैं कल की अवतार क्योंकि उन्हें अपने साथ ले चलना है चौसर करोड उन आत्माव को जिन्हें बनाना है हुने सत्योगी सोन थैंक यू वेरी मैच पर वाचिंग मैं प्ली